नमस्कार, स्वागत है ज्योतिष दिशा सत्य की राह देख रहे हैं। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend. बताएंगे आज के ज्योतिष जरा हटके कार्यक्रम में दिवाली की रात एक कौन सा सपना अगर आप देखते हैं तो आपको कुछ पता चल जाएगा कि कुछ बहुत बड़ा पॉजिटिव होगा। सपने के बारे में हर कोई कभी न कभी टच कर ही रहता है। इंतज़ार करिएगा हमारे उस खास सेगमेंट का ज्योतिष जरा हटके, जो हमारा अगला कार्यक्रम होगा। फिलहाल ज्योतिष दिशा देख रहे हैं, आगे की तारीखें आपको मिल गई होंगी। इंदौर और हाँ, पहली बात, दिसंबर में इस बार हम आजमगढ़ और गोरखपुर एक साथ टच करने जा रहे हैं और ये पहली बार हम आजमगढ़ आएंगे, अपने शहर में आएंगे। तो आप लोग अगर हमसे मिलना चाहते हैं तो इन शहरों में आप हमसे संपर्क कर सकते हैं और बाकी शहरों का भी नाम आप अपने स्क्रीन पर देखिए और हम आपको बोल भी देते हैं। तेरह चौदह नवंबर चंडीगढ़ है, सोलह सत्रह नवंबर जयपुर है, बाईस तेईस नवंबर इंदौर, चौबीस पच्चीस नवंबर पुणे, छब्बीस से उनतीस नवंबर मुंबई, तीस नवंबर अहमदाबाद, नौ दिसंबर गोरखपुर और ग्यारह दिसंबर आजमगढ़। ये हमारे अगले शेड्यूल्स हैं जिसको आप फॉलो कर सकते हैं, कहीं से भी हैं। आइए आरंभ करते हैं ज्योतिष दिशा।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
सर्वप्रथम aaj ka panchang. कार्तिक माह कृष्ण पक्ष एकादशी तिथि रमा एकादशी है। दोपहर एक बजकर इक्कीस मिनट तक, इसके बाद द्वादशी तिथि का उदय। चंद्रमा आज सिंह राशि में है, शाम छः बज के उनतालीस मिनट तक, इसके बाद कन्या राशि में प्रवेश। नक्षत्र पूर्वा रहेगा दोपहर बारह बज के बावन मिनट तक, इसके बाद उत्तरा नक्षत्र। योग रहेगा ऐन्द्र, तदनुसार दिनांक 01 नवंबर दिन सोमवार। नोट कर लीजिएगा आज के राहु काल का समय सुबह साढ़े सात से नौ राहु काल और गुलिक काल दोपहर डेढ़ से तीन बजे तक। गुलिक काल में नए और शुभ काम के लिए शास्त्र मना करते हैं, लेकिन राहु काल पकड़ा कुछ गुलिक काल में कर सकते हैं। झटके में कई बार होता है, जुबान फिसल जाती है, होता है ऐसा, नेचुरल है। तो राहु काल अशुभ और गुलिक काल शुभ समय होता है। मेष से लेकर मीन तक आज की भविष्यवाणी आइए जानते हैं।
मेष राशि, शिक्षा के लिए अनुकूलता है। पढ़ाई में आप जो भी निवेश करेंगे उसका आपको लाभ जरूर दिखेगा। व्यापार आपके लिए अनुकूल स्थिति पैदा कर रहा है। बिजनेस में हर प्रकार की शुभता आपको मिलेगी। व्यापारिक नुकसान की भरपाई होगी। प्राइवेट सेक्टर थोड़ा सा टफ है, सोच समझ कर निर्णय लीजिएगा, परेशानियां बढ़ सकती हैं। सरकारी क्षेत्र में तनाव दे रहा है। गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए कुछ मुश्किल पैदा करेगा। दाम्पत्य जीवन आपके लिए बहुत अच्छा है। पति पत्नी के बीच स्नेह रहेगा। स्थिति आपके पक्ष में है। स्वास्थ्य के मामले में पेट, किडनी और आंख की समस्या हो सकती है। उपाय क्या करना चाहिए मेष वालों को? मेष वालों को प्रयोग के तौर पर आज माँ दुर्गा को प्रणाम करके और ओम दुम दुर्गायै नमः का ग्यारह बार जाप कर लेना है। क्या नहीं करना है? आज अपने राज किसी को बताने नहीं है। शुभ रंग आपके लिए गुलाबी, भाग्य प्रतिशत सड़सठ। दिनांक एक नवंबर, दिन सोमवार, वृषभ राशि। पढ़ाई के लिए समय आपके पक्ष में है। शिक्षा जितना चाहते हैं और जैसी चाहते हैं सब कुछ आप पूरी कर सकते हैं। व्यापार आपके लिए अनुकूल है। बिजनेस में किसी तरह की समस्या नहीं आ रही है। प्राइवेट सेक्टर आप पर भारी पड़ेगा। गवर्नमेंट सेक्टर को लेकर के सजग रहने की आवश्यकता है। आज मैरिड लाइफ के लिए बहुत सारे रास्ते खुलेंगे, अनुकूलता मिलेगी। लव लाइफ में कुछ भारी स्थिति है। लव लाइफ की स्थिति ठीक नहीं है। स्वास्थ्य के मामले में पेट और कमर दर्द, हार्ट की प्रॉब्लम हो सकती है। उपाय क्या करना चाहिए? लाल सिंदूर का तिलक अपने कंठ पर लगाना आपको शुभ होगा। क्या नहीं करना है? आज दूसरों के घर नहीं जाना है। शुभ रंग आपके लिए आसमानी, भाग्य प्रतिशत उनसठ। मिथुन राशि, समय आपके फेवर में है, परेशानियों से बाहर निकल रहे हैं। व्यापार आपका अच्छा है, रुके काम बन जाएंगे। प्राइवेट सेक्टर में तनाव है, कुछ न कुछ मुश्किलें आ सकती हैं। सरकारी क्षेत्र अनुकूल है, चिंताओं से मुक्ति मिलेगी। दाम्पत्य जीवन आपका अच्छा है, पति पत्नी के बीच सौहार्द रहेगा। लव लाइफ में उठापटक रहेगी, स्थिति आपके हाथ से बाहर जाएगी। स्वास्थ्य के मामले में मिथुन राशि वालों को किडनी और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए मिथुन वालों को आज? ओम गंगणपतये नमः, इस मंत्र का ग्यारह बार जाप करिए। क्या नहीं करना है? क्रोध नहीं करना, गुस्सा नहीं करना। ब्राउन कलर शुभ है, छप्पन प्रतिशत का भाग्य है। एक नवंबर कर्क राशि, पढ़ाई के लिए रास्ते खुल जाएंगे, शिक्षा में निवेश का फायदा मिलेगा। व्यापार आपका बहुत अच्छा चलेगा। बिजनेस की स्थिति आपके लिए बहुत अनुकूल है, किसी तरह की मुश्किल में नहीं आएंगे। व्यापार आपका अच्छा है, सरकारी मशीनरी से मदद मिलेगी। प्राइवेट सेक्टर में धोखा हो सकता है, चिंताओं में जूझ सकते हैं। सरकारी क्षेत्र आपके लिए अच्छा है। गवर्नमेंट सेक्टर में अगर जॉब करते हैं तो बहुत सारा प्लस पॉइंट आपके लिए है। दाम्पत्य जीवन तनाव दे रहा है। गवर्नमेंट सेक्टर में एक जगह पर आपको कंप्रोमाइज़ करना पड़ सकता है। आज कोई प्रेशर अगर फील कर रहे हैं काम को लेकर तो आज किसी से उस बारे में बात ना करें, चुपचाप सह लीजिए। लव लाइफ और मैरिड लाइफ में सुधार की संभावना प्रबल है। क्या प्रयोग करना चाहिए? आज किसी ज़रूरतमंद को प्रणाम करते हुए उसको सब्जी का दान कर दीजिएगा। क्या नहीं करना है? खुद को असहाय नहीं करना है। शुभ रंग पीला, भाग्य प्रतिशत पचास। सिंह राशि, परेशानियों से बाहर निकलेंगे आप, हर प्रकार की शुभता है, पढ़ाई अच्छी करेंगे। व्यापार में कुछ मुश्किलें आएंगी, बिजनेस को लेकर के तनाव बढ़ सकता है। प्राइवेट सेक्टर में अनुकूलता है, हर प्रकार की शुभता है। सरकारी क्षेत्र में अचानक से कुछ दिक्कत आ सकती है। गवर्नमेंट सेक्टर बहुत अच्छा नहीं है। दाम्पत्य जीवन बहुत सफारा, सफल रहेगा। बच्चों को लेकर के बड़ी जिम्मेदारी फील करेंगे। लव लाइफ में उस मुश्किलें आ सकती हैं। लव लाइफ आज आपके हाथ से बाहर जा रहा है, जैसे स्वास्थ्य, माइग्रेन, आंख और कमर की शिकायत हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए सिंह राशि वालों को? आज किसी ज़रूरतमंद को माँ दुर्गा को प्रणाम करते हुए फल का दान कर दीजिएगा। क्या नहीं करना है? कमजोरी अपनी किसी के सामने उजागर नहीं करनी है। सफ़ेद रंग शुभ है, इक्यावन प्रतिशत का भाग्य है। एक नवंबर कन्या राशि, पढ़ाई अच्छी करेंगे, शिक्षा में लाभ होगा। आज नई जगह एडमिशन का विचार फाइनल होगा। व्यापार अच्छा है, बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अनुकूल स्थिति पैदा कर रहा है, लाभ के अवसर बनेंगे। सरकारी क्षेत्र में मुश्किलें आ सकती हैं, कल्पनाओं में ज़्यादा डूबने की आवश्यकता नहीं है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, बच्चों के दायित्व पूर्ण होंगे, आज खुशियां बनेंगी घर में। लव लाइफ में कुछ मुश्किल आ सकती है। आज अलगाव के चांसेस बन सकते हैं, ज़्यादा उलझने की आवश्यकता नहीं है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन माइग्रेन, शुगर और स्किन प्रॉब्लम दिखाता है। प्रयोग क्या करना चाहिए आज? आज किसी ज़रूरतमंद को काले चने का दान करना शुभ होगा। और क्या नहीं करना है?
आज किसी को उधार नहीं देना है। शुभ रंग नीला, भाग्य प्रतिशत छाछठ। तुला राशि, कष्ट में रहेंगे, पढ़ाई नहीं हो पाएगी। व्यापार आपका बहुत अच्छा चलेगा, बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत नहीं रहेगी। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अनुकूल स्थिति दे रहा है, मुश्किलों से बाहर निकलेंगे। सरकारी क्षेत्र में उलझन बढ़ सकती है, गवर्नमेंट सेक्टर अचानक कुछ तनाव दे सकता है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी, अवसर अच्छे मिलेंगे। लव लाइफ में उलझन बढ़ सकती है। आज का दिन आपके लिए कष्ट साध्य होगा, ज़्यादा बोलने की वजह से समस्या आएगी। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन घुटना, आँख और खांसी जुकाम की शिकायत हो सकती है। उपाय क्या करना चाहिए तुला वालों को आज? ओम दुम दुर्गायै नमः। माँ दुर्गा की इस मंत्र का जाप करिएगा। क्या नहीं करना है? काला रंग नहीं पहनना है। <coughs> लाल रंग की शुभता है, इक्यावन प्रतिशत का भाग्य है। वृश्चिक राशि, समय आपके पक्ष में है, पढ़ाई जितनी चाहेंगे कर सकते हैं, शिक्षा कहीं रुकेगी नहीं। व्यापार थोड़ा सा तकलीफ तो देगा, बिजनेस की स्थिति ठीक हमें नहीं दिखाई देती है, रिस्क भी नहीं लेना है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अच्छा रहेगा, अवसर बड़े मिलेंगे, तनाव से मुक्ति मिलेगी। सरकारी क्षेत्र में उलझन बढ़ रही है, गवर्नमेंट सेक्टर आपके फेवर में नहीं है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, एक दूसरे को खूब समय देंगे पति पत्नी, मुश्किलों से बाहर निकलेंगे। लव लाइफ में भारी स्थिति दिखाई देती है, लव लाइफ आपके लिए मुश्किल दे रहा है। स्वास्थ्य के मामले में पेट, कमर और आंख की शिकायत रहेगी। प्रयोग क्या करना चाहिए? उल्टी हथेली पर सरसों का तेल लेकर के किसी पौधे के नीचे डाल दीजिए। क्या नहीं करना है? ज़्यादा चहकना नहीं है। शुभ रंग काला, भाग्य प्रतिशत 58। धनु राशि, समय आपके लिए फेवर में है, अनुकूलता रहेगी, भारी चीज़ों से बाहर निकलेंगे। व्यापार आपका अच्छा चलेगा, अवसर बड़े मिलेंगे, लाभ होता जाएगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अनुकूल है, नई नौकरी की संभावना है, प्रयास कर सकते हैं। दाम्पत्य जीवन और सरकारी क्षेत्र, इन दोनों जगहों पर स्ट्रेस बहुत रहेगा। मैरिड लाइफ आपके लिए कई तरह का कष्ट दे सकती है, लेकिन लव लाइफ आप पर हर प्रकार की सहूलियत दे रहा है। स्वास्थ्य के मामले में पेट, कमर और माइग्रेन की शिकायत हो सकती है। उपाय क्या करना चाहिए आज धनु राशि वालों को? आज अपने हाथ से किसी बच्चे को दूध दे दीजिएगा, पिला दीजिएगा। क्या नहीं करना है? ब्लैक कलर अवॉइड करना है। बादामी रंग शुभ है, तिरपन प्रतिशत का भाग्य है। मकर राशि, शिक्षा के लिए आज अनुकूलता है, पढ़ाई अच्छी करेंगे, टीचर्स प्रसन्न रहेंगे, व्यापार अच्छा चलेगा, किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। प्राइवेट सेक्टर में अनुकूलता रहेगी, मुश्किलों से बाहर निकलेंगे। सरकारी क्षेत्र तनाव देगा, गवर्नमेंट सेक्टर को लेकर सजग रहें। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा है, पति पत्नी के बीच सौहार्द रहेगा। लव लाइफ में उलझन बढ़ सकती है, सोच समझकर फैसला लीजिए। आज किसी नए प्रपोजल पर विचार ना करें तो ठीक है। स्वास्थ्य के मामले में पेट, आंख और लीवर की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना है आज? आज के दिन को शुभ करना है, शिव शरण में रहना है। भगवान भोलेनाथ के मंदिर में जाकर शिवलिंग पर कच्चे दूध का अभिषेक करिएगा। क्या नहीं करना है? वाहन उधार नहीं देना है। शुभ रंग बैंगनी, भाग्य प्रतिशत बावन। कुंभ राशि, हर तनाव से बाहर निकलेंगे, पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे, शिक्षा में अवसर अच्छे हैं। व्यापार कष्ट देगा, स्थिति आपके पक्ष में नहीं है। प्राइवेट सेक्टर <coughs> बहुत अनुकूल है, बड़े फायदे मिलेंगे। सरकारी क्षेत्र में मुश्किलें आएंगी, गवर्नमेंट सेक्टर को लेकर सजग रहिए। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पति पत्नी के बीच स्नेह रहेगा, एक दूसरे को समय देंगे। लव लाइफ की स्थिति में थोड़ा सा सुधार हो सकता है, सोच समझकर फैसला लीजिए। स्वास्थ्य के मामले में पेट, कमर और आंख की शिकायत हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए आज कुंभ राशि वालों को? भगवान गणेश को प्रणाम करते हुए एक सुपारी उनके मंदिर में चरणों पर रख दीजिएगा। क्या नहीं करना है? उधार नहीं देना है। हरा रंग शुभ है, अड़सठ प्रतिशत का भाग्य है। अंतिम राशि मीन। शिक्षा के लिए रास्ते भी खुलेंगे और माहौल भी अच्छा पाएंगे। पढ़ाई आज अच्छी है। व्यापार के लिए तनाव की स्थिति है, आज रिस्क लेना भारी पड़ेगा। बिजनेस में थम करके कदम बढ़ाइएगा। कोई आपको ऑफर करे तो सोच विचार कर एक्सेप्ट करिएगा। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए आज वाहन सुख दिखाई देता है। बड़े जितने भी बड़ी मुश्किलें थी उनसे बाहर निकलेंगे। दाम्पत्य जीवन और सरकारी क्षेत्र दोनों में आज सुधार है। गवर्नमेंट सेक्टर वालों को प्रमोशन मिलेगा। मैरिड लाइफ में बच्चों का सुख है। लव लाइफ में आज थोड़ा सा उठापटक और नोक झोंक की संभावना है। विवादों की स्थिति आ सकती है। ओवर एक्सपेक्टेशन आपके लिए परेशानी का कारण बनेगा। स्वास्थ्य के मामले में पेट, आंख और कमर की शिकायत हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए आज? लाल धागा किसी पौधे के नीचे ले जाके रख दीजिएगा। क्या नहीं करना है? झूठ नहीं बोलना है। शुभ रंग लाल, भाग्य प्रतिशत इक्यावन। एक नवंबर 2021 दिन सोमवार, मेष से लेकर मीन तक का भाग्याक्षर बताएं, लेकिन नए शेड्यूल के तारीखें देख लीजिए आप। तेरह चौदह नवंबर को हम चंडीगढ़ में हैं, सोलह सत्रह नवंबर जयपुर में हैं और बाईस तेईस इंदौर, चौबीस पच्चीस पुणे। अपॉइंटमेंट के लिए समय सुनिश्चित कर लीजिए, हम आपके साथ हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। बात कर लेते हैं अब आज के भाग्याक्षर का।
मेष व, वृषभ म, मिथुन ग अक्षर, कर्क ह, सिंह प अक्षर, कन्या न, तुला स अक्षर, वृश्चिक ब, धनु ग अक्षर, मकर ला, कुंभ ट अक्षर, मीन च। आज की सक्सेस की सात बार ओम गंग गणपतये नमः का जाप करिएगा। सात बार इस मंत्र का जाप कर लीजिएगा। एक नवंबर जिनका बर्थडे है, शुभकामनाओं के साथ तीन लोगों को भोजन करा के दो बच्चों की शिक्षा में मदद करें। और जिनकी आज मैरिज एनिवर्सरी है, तीन पौधे नीम के अपने हाथ से पति पत्नी कहीं लगाएं और दो बच्चों की शिक्षा में मदद करें। काम पूरा। मस्त रहिए, फायदा होगा। Thank you so much आपके इस मोहब्बत के लिए। और फिलहाल आज बस इतना ही। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। और अभी तो फ़िलहाल आज से लेकर के और जब तक हम जयपुर और चंडीगढ़ नहीं जाते हैं तब तक आप मुलाकात कर सकते हैं गाज़ियाबाद में। नंबर नोट कर लीजिए nine nine one zero two nine one eight five zero. ये गाज़ियाबाद के लिए स्पेशल डेडिकेटेड नंबर है दिनेश का। Thank you, नमस्कार।